मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें बताया था कि यूनियन बैंक से पचास हज़ार रुपये का लोन कैसे अप्लाई करेंगे। ये लोन आपको प्रोसेस फॉलो करने के बाद ही आपके बैंक खाते में ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। लेकिन ये वीडियो है SBI यानी कि S B I e Mudra loan, State Bank of India, यानी कि अगर आपका अकाउंट state bank में है तो उससे आप लोन कैसे अप्लाई करेंगे, तो इसी प्रोसेस को हम इस वीडियो में समझेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए SBI e mudra loan ये भी हंड्रेड परसेंट डिजिटल प्रोसेस है। कहीं पर किसी को कोई डॉक्यूमेंट नहीं देना, कहीं बैंक में विजिट नहीं करना। इस कंप्लीट प्रोसेस को करने के बाद जो है आपका पैसा आपके खाते में ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। तो क्या प्रोसेस है, इसको फॉलो करिएगा और जैसे मैं अप्लाई करता हूँ इस वीडियो में वैसे आप अप्लाई करेंगे। और वीडियो को लाइक कर दें या चैनल को सब्सक्राइब कर दें। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए सबसे पहले मैं आपको बिल्कुल शुरू से दिखाना चाहता हूँ इस प्रोसेस को। तो हम टाइप करेंगे यहाँ पर shishu mudra loan SBI। इसका लिंक आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से जाके भी आप जो है इस लिंक पर आ सकते हैं। तो सब सबसे पहले आपको यहाँ पर देखेंगे SBI e mudra, इस पर हम क्लिक क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर देखिए लैंग्वेज आपको यहाँ पर चूज़ करनी है, जो भी लैंग्वेज में आप इसको इस्तेमाल करना चाहते हैं, अप्लाई करना चाहते हैं, वो लैंग्वेज यहाँ पर आप देख लेंगे। तो हम यहाँ पर इंग्लिश में करना है, यहाँ पर प्रोसीड पर हम क्लिक कर देंगे। अब ये पेज आपके सामने ओपन होकर के आएगा, S B I e Mudra loan, welcome to e Mudra. Mobile number डालेंगे यहाँ पर, टेन डिजिट टेन डिजिट में आप, आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है। और उसके बाद यहाँ पर आपको ये कैप्चा डालना है, जैसा ऐसे वेरीफाई कर देना है, वेरीफाई पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर आपके देखिए SBI सेविंग या करंट अकाउंट नंबर, अगर आपका सेविंग अकाउंट नंबर है या करंट अकाउंट नंबर है, वो अकाउंट नंबर आप यहाँ पर डालेंगे। और उसके बाद लोन अमाउंट कितना है वो यहाँ पर आप डाल देंगे। पचास हज़ार रुपये तक का लोन आप यहाँ पर एक हज़ार से एक लाख रुपये तक का लोन आप यहाँ पर ले सकते हैं। तो इसको डाल देंगे, उसके बाद प्रोसीड पर क्लिक कर देंगे। चलिए हम यहाँ पर पहला मोबाइल नंबर डालेंगे, कैप्चा डालेंगे, उसके बाद वेरीफाई करेंगे। उसके बाद तो कैप्चा जैसे आप सही डालेंगे और वेरीफाई पर क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी सेंड किया गया है। ओटीपी आपको यहाँ पर डालना होगा। ओटीपी डालने के बाद इसको आप फिर से कंटिन्यू करेंगे। तो चलिए हम यहाँ पर ओटीपी डालेंगे। चार अंकों का एक ओटीपी आपको सेंड किया जाएगा। वेरीफाई ओटीपी पर क्लिक करेंगे। चलिए क्लिक कर दिया। यहाँ पर ओटीपी डालकर वेरीफाई पर हम क्लिक करेंगे। तो अब देखिए यहाँ पर sorry you are not eligible for online e Mudra, kindly visit concern S B I branch for further detail. Okay पर हम क्लिक करेंगे। अगर आपको ये एरर दिखाता है तो आप दोबारा से अप्लाई इसको जो है रिफ्रेश करके दोबारा से अप्लाई करेंगे और यहाँ पर SBI e mudra पर आएंगे और यहाँ पर फिर से लैंग्वेज जो है सेट करेंगे अपनी। उसके बाद मोबाइल नंबर डालेंगे, कैप्चा फिल करेंगे, वेरीफाई पर क्लिक करेंगे तो ओटीपी सेंड किया जाएगा। ओटीपी यहाँ पर डालेंगे, दोबारा से हम इसको करेंगे एक बार फिर। अब यहाँ पर देखिए वेरीफाई ओटीपी पर क्लिक करेंगे। अब फिर से यहाँ पर देखिए दिखाया गया है sorry you are not eligible for online e Mudra, kindly visit the concern branch. तो जिसे जिसका मैं ये अप्लाई कर रहा हूँ उसके नंबर पर यहाँ पर ये एरर दिखाया गया है, sorry you are not eligible, यानी कि ये एलिजिबल नहीं है। इसने मोबाइल नंबर से ही जो है डाटा कुछ फैच कर लिया होगा। यहाँ पर दिखाया गया है कि सॉरी, हो सकता है इस वेबसाइट में भी कुछ टेक्निकल इशू हो तो इस वजह से भी ये अप्लाई नहीं हो रहा हो। तो हो सकता है आप एक बार ब्रांच विजिट कर लीजिएगा। तो मैंने आपके सामने यहाँ पर दो मोबाइल नंबर डाले हैं और दोनों कस्टमर की डिटेल यहाँ पर डाली है, यानी कि मोबाइल नंबर डालकर कैप्चा डाला है और उसके बाद वेरीफाई ओटीपी पर क्लिक किया।
तो यहाँ पर दोनों मोबाइल नंबर पर जो दो कस्टमर हैं उनके मोबाइल नंबर पर सॉरी दिखाया गया है और उनको बोला गया है कि आप ब्रांच में जाकर विजिट जो है ब्रांच जाकर जो है कॉन्टैक्ट कीजिए ब्रांच से। तो हो सकता है अभी इस वेबसाइट में कोई टेक्निकल एरर है, टेक्निकल कोई इशू है, इस वजह से ये दिक्कत है। अन्यथा अगर आप अप्लाई कर रहे हैं और आपका जो प्रोसेस है वो आगे बढ़ गया है तो आप इस प्रोसेस को आगे जो है कंप्लीट कर सकते हैं। और अगर कोई प्रॉब्लम आपको आती है इस प्रोसेस को कंप्लीट करने में तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं और या Instagram पर हमें फॉलो करके वहाँ पर मैसेज करिएगा। और अगर कोई प्रॉब्लम आपको आती है तो स्क्रीनशॉट आप, आप हमें सेंड कर सकते हैं। इस प्रोसेस को कंप्लीट कराने में आपकी पूरी हेल्प की जाएगी। ये जो मैं कस्टमर के अप्लाई कर रहा हूँ, देखिए उनका जो है इसने नॉट एलिजिबल बता दिया है, तो इस प्रोसेस को मैं आगे जो है प्रोसेस नहीं कर सकता, तो ये मेरी मजबूरी है, इसलिए मैं इस प्रोसेस को यहीं पर इनकम्प्लीट जो है छोड़ रहा हूँ, क्योंकि इसने नॉट एलिजिबल बता दिया जिसका मैं अप्लाई कर रहा हूँ। तो जब तक एलिजिबल नहीं होगा और आगे प्रोसेस नहीं बढ़ेगा तो मैं आपको आगे का प्रोसेस नहीं बता सकता। और कोई समस्या आती है तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं कमेंट बॉक्स में या Instagram पर। तो चलिए इस वीडियो में इतना ही, और अगर फिर से किसी कस्टमर का मैं अप्लाई करूँगा और वो एलिजिबल हो जाता है तो फिर प्रोसेस दिखाऊँगा पूरा मैं आपको इसी जो है किस तरीके से अप्लाई किया जाता है।